गोभी वर्गीय सब्जी की फसलों का सब्जियों की फसलों में मुख्य स्थान प्राप्त है। गोभी वर्गीय सब्जी की फसलें हमारे यहाँ बड़े पैमाने पर होती है। आजकल गोभी वर्गीय सब्जी की फसलों की खेती सर्दियों के मौसम में ही नहीं, गर्मी और बरसात में भी होती है।
खास करके गोभी वर्गीय कीटों में कीट प्रबंधन करना बहुत ही ज़रूरी होता है और हमें यह ध्यान रखना है कि ये सब्जियाँ चूँकि हम खाते हैं तो हमको इस तरह से प्रबंध करना है कीटों का कि कीट का भी प्रबंधन हो जाए और हमारे सब्जियों के ऊपर कोई कीटनाशक का अवशेष भी नहीं रहे, जिसको हम खाएँ तो भी हम स्वस्थ रहें। तो मैं सर्वप्रथम ये बताना चाहूँगा कि गोभी में खास करके हमारे झारखंड राज्य में तीन चार तरह के कीड़े लगते हैं, जिसमें जो सबसे ज़्यादा कीड़ा लगता है वो है डायमंड बैक माथ, इसको कहते हैं हरित पृष्ठ पक्ष। इस कीट की पहचान बहुत आसान है किसान भाई, इसके पतंगे पतंगे को देखेंगे लोग किसान तो उसके जो जब उसके जो पंख पर जो ना हीरे रंग का एक आकार बना रहता है, इसीलिए इसका नाम रखे हैं हम लोग डायमंड बैक माथ। और यह जो कीड़ा है पूरे विश्व में सभी जगह नुकसान पहुंचाता है और हमारे झारखंड राज्य में जो कि गोभी हो गई, पत्ता गोभी, ये सब हम लोग सालों भर खेती करते हैं, इसलिए इस कीट को जो है भोजन सालों भर मिलता है और इनका प्रकोप बहुत ज़्यादा होता है। तो हमें सबसे ज़रूरी है कि इसी कीट का अगर हम लोग प्रबंध कर लें तो बहुत सारी बातों सी चीज़ों से हम लोग अपने फसल को बचा सकते हैं और ज़्यादा लाभ ले सकते हैं।
जानकार कहते हैं कि गोभी वर्गीय सब्जी की फसलों में कीट और रोगों का प्रकोप तेजी से फैलता है, जिसकी वजह से किसानों को आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ता है। ऐसे में जरूरी है कि आप उन्हें कीटों से बचाएँ।
अगर जब किसान भाई अभी पत्ता गोभी लगाने जा रहे हैं तो सर्वप्रथम ये ध्यान रखें कि जब भी लगाते हैं तो दो पंक्ति वो सरसों लगाएँ और उसके पच, उसके बाद 25 पंक्तियाँ पत्ता गोभी की हो या फूल गोभी की हो या गांठ गोभी को लगाएँ, फिर पुनः दो पंक्तियाँ लगाएँ। बाकी यहाँ ध्यान ये रखना है कि शुरू की पंक्तियाँ दो लाइन सरसों से बंद हो और लास्ट वाली भी दो लाइन सरसों से है। ऐसा इसलिए करते हैं हम लोग क्योंकि इस कीट का ट्रैप करते हैं हम लोग। इस कीट के जो कीड़े हैं आ करके सरसों पर पहले खा जाते हैं, बढ़ जाते हैं, तब बंधे गोभी पर आते हैं। इस प्रकार से हमारा कीट का बचाव हो जाता है। और दूसरा, जब जैसे ही फसल बढ़ रही है और कीट का अगर प्रकोप दिख रहा है, क्योंकि इसकी जो सुंडी होती है हल्के भूरे रंग की होती है और ये बंधे को खा जाती है, माथा को छेद कर देती है, पत्तियों को छेद कर देती है, जिससे कि काफ़ी नुकसान हो जा, हो जाता है। ये इस तरह से वो फूल गोभी में भी नुकसान करता है, तो जिससे कि बाज़ार भाव भी बहुत ही प्रभावित हो जाता है। तो ऐसी परिस्थितियों में जब देखें किसान भाई कि इसका प्रकोप हो रहा है, तो हम ये कहना चाहेंगे कि लगाने के बंधा गोभी लगाने के करीब 10 से 12 दिन के बाद कार्टेप हाइड्रोक्लोराइड फोर जी नाम की एक दवा आती है, उसकी जो है एक एक ग्राम मात्रा प्रति थल्ला में डाल दें। इससे क्या होता है कि अगर आप शुरू में डाल देंगे तो कीटनाशक का प्रभाव का असर नहीं रहेगा जब फसल तैयार होंगे तब। इससे भी इस कीट का प्रभाव होता है। और यहाँ सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये कीड़ा जो है लाइट की तरह, प्रकाश की तरह आकर्षित होता है। तो आज के दिन में प्रकाश प्रपंच पे बहुत सारे अवेलेबल हैं, जो बैटरी चलित भी हैं, सोलर चलित भी हैं। तो मैं चाहूँगा किसान भाई से उसका प्रयोग करें और खेतों में लगाएं। ये कीट जो है रात्रि में जो है प्रकाश की ओर आकर्षित होते हैं और उस ट्रैप में फंस फंस करके मर जाते हैं, इसलिए इनकी संख्या में वृद्धि नहीं होती है।